हेलो प्रेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें इससे आप अपने face को साफ बना सकते हैं साफ से मेरा मतलब है आपके face पे कोई भी problem हो जैसे pimple हो wrinkle हो या आप जो आपका जो रंग है वो थोड़ा सा dark हो गया धूत से और अगर आपके चेरे पे pimple acne है इससे भी आप बहुत ज़्यादा परिशान हो तो ऐसे में इस cream को use करते ह है लोग बहुत ज़्यादा उसमें मात्रा में और आज के समय क्रीम काफी पॉपलर है नॉर्मल और लोकल एडिये में काफी ज़्यादा बिकती भी है तो बहुत अच्छी आपके face को बहुत अच्छा कर देगी लेकिन दो चीज़े हैं जो कि आपको जानना बेहस ज़रूरी है अगर आप इंची जो को इग्णोर करते हो तो आपको बहुत जादा problem इसके साथ देखने को मिल सकती है सबसे पहले तो दोस्तों देख सकते ही जो क्रीम है बेशक face के लिए हो लेकिन यहाँ पे आप नोटिस करें यहाँ पे लिखा हुए red space में schedule as prescription drug caution यानि कि दोस्तों इ consult के बीना जो पर्चा होता है जब doctor लिखता है उसके बीना इस ट्यूब को आप नहीं ले सकते अब आप सोचेंगे कि आखिर यह तो face की क्रीम है हमारे face को साफ करने के लिए आती है तो ऐसे में हम doctor से consult क्यों करें इस cream के बारे में तो दोस्तों वह बहुत जादा important है क्योंक बिल्कुल नहीं है यह medicated cream है यानि कि इसके अंदर धवाई मिलाए गई है तभी जाके आपका जो face है एक से दो दिन में गोरा हो जाता है अगर आप कोई cream लगा रहे है और दो दिन में आपका face साफ कर दे तो आयरवेदिक तो कभी भी नहीं होगा क्योंकि आयरवेदिक बह साफ हो जाएगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है तो यहां पर दुस्ति इसका यूज कैसे करते हैं लोग वह मैं आपको बताऊंगा पहले बात तो यह पर्मानेंट क्रीम आप बिल्कुल भी सजेस्ट मत करना मतलब अपने लिए आप हमेशा के लिए गोरा होना चाते तो इन क् बता भी देते हैं कि इसको लगाना कैसे है और इससे छोड़ना भी कैसे क्योंकि ऐसा नहीं है दोस्तों कि आपने इसे लगा लिए और पिर जब आप छोड़ दो तो नौर्मली आपका फेस रहेगा गोरा और आपस छोड़ भी दोगे ऐसा बिल्कुल नहीं है अगर आप इ स्किन भी काफी खराब हो सकते हैं इसी के अलावा एक और इंपॉर्टन बात अगर आप लगा भी रहे वह से डॉक्टर से बिना कंसल करें तो सिर्फ इसे रात में लगाएं क्योंकि इसके दर जो साल्ट है वह सुबा धूप में जब आप जाते हो और अगर आपने क्रीम लग कभी यूज मत करना क्योंकि इसकी पूरी जनकरिया अगर आपको नहीं है तो आपको इसका नुकसान होना ही होना है क्योंकि एक मैडिकेटर दवाई है कोई भी ऐसी नैश्रल क्रीम नहीं है जिसे आप पर्चेस करके लगा सकते हैं तो इस चीज का ध्यान रखिए जो लोग लगाई यह कुछ चीजें हैं जो आप ध्यान में रखोगे तो इसका साइड इफेक्ट आपको नहीं होगा लेकिन यहां पर मैं आपको फिर भी बोलूँगा आप इतने डॉक्सर से कंसल्ट करके इस क्रीम को लें क्योंकि यहां पर यहां पर मैडिकेटर क्रीम कोई भी आर किझिक दिखती है बैसे थिमी प्रेस्ट केंटी में ऑठ और यहां पर करो सबस्क्राइब फार नेопर dissous क्रेंट क्रीम को समें तникиered कि अपको अब बीडियो art Do झाल झाल